कुछ मीठा सा स्वाद लिए हुए मौसम की ताज़ी हरी मटर भला किसको पसंद नहीं होगी। जैसे टमाटर ने ज़्यादातर सब्जियों और दालों के साथ भी अपनी जगह बना ली है, कमोबेश मटर ने भी यह जगह बनाई है। ठंड का दौर है और मटर का सीज़न, ऐसे में तमाम सब्जियों में मटर का स्वाद लेकर ऊब गए हों तो आज हम लाए हैं आपके लिए मटर की नई रेसिपी, जिसका नाम है मटर की कचौड़ी। पकवानों में पूड़ी और कचौड़ी हर दिल अजीज़ है। बात कचौड़ी की की जाए तो उसमें भी कई तरह के प्रयोग हुए हैं। इसमें मटर की कचौड़ी की बात ही अलग है। प्रोटीन, फाइबर, कार्बोहाइड्रेट और विटामिन से भरपूर मौसम की ताज़ी हरी मटर ना सिर्फ कचौड़ी को स्वादिष्ट बनाती है, बल्कि आपकी सेहत के लिए भी काफ़ी अच्छी है। तो आज हम सीखेंगे मटर की कचौड़ी बनाना। दोस्तों, मैं ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी लाती रहती हूँ जो आपके स्वाद और सेहत दोनों का ख्याल रखे। मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएँ और मेरी वीडियोज़ को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें। तो आइए बनाना शुरू करते हैं मटर की कचौड़ी।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सोनी और आप देख रहे हैं स्वाद और सेहत से भरपूर यूट्यूब चैनल स्वाद रहेगा याद।
यहाँ पर हमने ताज़ी हरी मटर ली है पाव भर। गैस पर पैन रखेंगे और टू टेबल स्पून तेल डालेंगे, एक चम्मच जीरा डालेंगे और चार लाल मिर्च डालेंगे। अगर आप तीखा कम खाना पसंद करते हैं तो मिर्च को अवॉइड भी कर सकते हैं। इसमें छः सात कली लहसुन डालेंगे। लहसुन हल्का सुनहरा होने तक भूनेंगे और अब इसमें मटर डाल देंगे। स्वादानुसार नमक डालेंगे, आधा गिलास पानी डालेंगे और इसे ढक देंगे। पानी सूखने तक मटर को हमने पका दिया है और अब ये मटर गल के तैयार हो चुकी है।
और
अब हम कचौड़ी की फिलिंग तैयार करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पे ली है दो चम्मच सौंफ, क्योंकि सौंफ से अलग ही टेस्ट आता है और ये कचौड़ी को बेहतरीन बनाती है।
अब मटर
मटर को अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। फिर इसमें आधा चम्मच जलजीरा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, लगभग दो चुटकी हींग डालेंगे, आधा चम्मच इसमें गरम मसाला डालेंगे, आधा कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, चौथाई कप पुदीना डालेंगे, क्योंकि पुदीने से कचौड़ी में अलग ही फ्लेवर आता है और ये काफ़ी स्वादिष्ट लगती है।
आधा
अब हम दो कप आटा लेंगे, इसमें आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे और स्वादानुसार नमक डालेंगे, दो चुटकी हींग डालेंगे। मैंने यहाँ पे एक चम्मच देसी घी डाला है, आप रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हो। अब इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के गूंथ लेंगे।
आटे
आटे को हम थोड़ा गीला रखेंगे जिससे कि फिलिंग ज़्यादा से ज़्यादा भर जाए और कचौड़ियाँ फूटे भी नहीं। अब हमारा डो बनके तैयार हो चुका है। अब हम इस पर घी लगाकर इसे 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे जिससे ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। अब हम चटनी बनाएंगे, जिसके लिए हमने लिए हैं दो टमाटर, एक कप हरा धनिया, आधा कप पुदीना, चार हरी मिर्च, चार पाँच कली लहसुन। अब हम टमाटर को काट लेंगे और ये सारी सामग्री मिक्सर ग्राइंडर में डाल के चटनी तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, चटनी तैयार हो चुकी है और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच काला नमक, क्योंकि काला नमक डालने से चटनी में अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम आटे की लोई बनाएँगे और उसमें तैयार की हुई मटर की फिलिंग भरेंगे।
कचौड़ी
कचौड़ी का आटा हमने गीला रखा है, इसलिए हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा फिलिंग भर सकते हैं और फिलिंग जितनी ज़्यादा भरी होगी कचौड़ी उतनी ही टेस्टी और जायकेदार लगेगी। और इसी तरह से हम सारी कचौड़ियों में फिलिंग भर के तैयार कर लेंगे और हल्के हाथ से बेल लेंगे। अब गैस पर कढ़ाई रखेंगे और घी डाल देंगे। जब घी से धुआँ उठने लगे तब उसमें कचौड़ी डालकर एक एक करके तल लेंगे।
गैस को हमें मीडियम फ्लेम पे ही रखना है।
और पलट पलट कर इस तरह से सारी कचौड़ियों को तल लेंगे।
तो दोस्तों, अब हमारी कचौड़ियाँ बनके तैयार हो चुकी हैं। अब इसे अचार, चटनी, सलाद के साथ सर्व करें। अगर आप कचौड़ी ना बनाना चाहें तो इसी फिलिंग के पराठे भी बना सकते हैं, जो कि इतने ही टेस्टी लगेंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल दबाएँ ताकि हमारी नई नई रेसिपी की वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। इसी के साथ लेती हूँ आपसे विदा और फिर मिलती हूँ किसी नई स्वाद और सेहत से भरपूर रेसिपी के साथ। बाय दोस्तों।